Hello everyone, कैसे हो आप सब। सबसे पहले तो आप सबको मैं बहुत सारा thank you कहना चाहती हूँ। लास्ट वीडियो में I think so मैं भूल गई थी आप लोगों को thank you कहना कि जो उससे पहले वाली वीडियो मैंने डाली थी ना, कर्ड राइस वाली, जो दही वाले भात थे, उसके बारे में मैंने पूछा था कौन-कौन ये खाता है, तो बहुत सारे कमेंट थे कि कई जगहों पे अलग-अलग तरीके से खाया जाता है। So thank you so much. Actually आप लोगों ने मेरी बहुत हेल्प की। मैं एक्चुअली हम लोग ना पहले एमपी में रहते थे, मेरे पीहर साइड से, तो वहाँ पे ये राइस बहुत खाया जाता था इस तरह का और मुझे काफ़ी पसंद था। सो जब मैं शादी करके आई ना, सो यहाँ खाती थी तो हस्बैंड और मेरे इन लॉज की फैमिली कहते थे ये कौन सा कॉम्बिनेशन हुआ, ऐसा कौन खाता है, इस तरह की बातें होती थी। तो मैंने थोड़े टाइम के लिए तो गिव अप कर दिया था। होता है ना कि भी हम जब शादी करके आते हैं सो उसी आ, उसमें जो जो हमारे नए घर का रूल्स रेगुलेशन हो उसी में हम ट्राई करते हैं एडजस्ट होने का। सो वही था। यहाँ पे मंडे का व्लॉग थोड़ा सा मैं आपको शेयर कर रही हूँ। मंडे में सोमवार, फर्स्ट सोमवार था श्रावण मास का, तो यहाँ पे पूजा वगैरह मैंने कर ली मंडे का, और उस दिन मैंने साबूदाना की खिचड़ी बनाई थी। तो आप सब भी भगवान से बस प्रेयर कर लीजिए, जो भी मांगना है मांग लीजिए, क्योंकि कहते हैं कि श्रावण मास में भगवान हर किसी की सुनता है। सो यस, आपने बहुत हेल्प की। मैंने हस्बैंड को कमेंट भी बताया कि देखो सब खाते हैं, मैं अकेली नहीं थी उस समय। सो वो भी हंसने लगे, बोले अब तो बहुत पुरानी बात हो गई। <laughs> मैंने बोला हाँ चलो ठीक है, चिट भी मेरी पट भी मेरी, यही होता है हर, I think हर घर में यही होता है ना। So thank you, thank you so much. आप लोगों ने बहुत सारे लोग ने कहा कि हाँ बहुत जगह पे अलग-अलग तरीके से खाया जाता है। जैसे मैंने कहा हम लोग एमपी में रहते थे ना, तो बहुत खाते थे वह उस साइड के लोग। सो मुझे मुझे मेरे भाई को काफ़ी पसंद था, हालांकि सारे फैमिली को। सो और अभी भी, और अब तो मौसमी भी आ गई है मेरे लाइन में, उसको भी पसंद है, वो वो भी मेरे साथ अब तो कंपनी देती है, लेकिन हस्बैंड अभी भी नहीं खाते हैं। सो ये नेक्स्ट डे का व्लॉग है, ट्यूसडे का, और आज है नाग नाग पांचम। हमारे ये नाग पांचम हर त्यौहार दो दो होते हैं ना, हमारे यहाँ इस ये नाग पांचम मनाया जाता है, और कई जगह I think so next वाली जो होती है ना वो मनाई जाती है।
What you doing?
सो मेकिंग कुलेर
What's that?
It's બાજરીનો લોટ ને you don't like that, even I don't like that.
Oh, oh, then I don't want. You wanna try my coffee?
ના હાથ ધોવા પડશે પછી પ્રસાદનું કરું છું તો લઈને ધોવા પડશે.
બીજી straw કરી આપું?
ના લઈને, હા બીજી સ્ટ્રો તો જોઈશે જ, પેલી પ્લાસ્ટિકની આપને આ ઘસવામાં બહુ હાર્ડ પડે છે, પેલું એનું બ્રશ અંદર નાખવામાં એ થાય છે.
Hmm. Yeah, what?
Why is so dark color? Did you put, uh, did you make more stronger?
No, it's not strong. It's kind of sweet. It has a little bit of chocolate in it.
No. Thank you so much.
Cocoa powder has magnesium. You need it.
Thank you so much.
You need a magnesium. Just try it.
No, you don't. You know that I don't like chocolate.
But it doesn't taste bitter.
Thank you.
Whatever.
सो हमारे यहाँ नाग पाचम को ना कुलेर का प्रसाद चढ़ाया जाता है। सो, यहाँ पे मैं और कुल, कुलेर जो होती है ना वो बाजरे का आटा होता है ना उससे बनाया जाता है। बस कच्चे आटे में ही गुड़ डाला जाता है और घी और उसे बस मसल के अच्छे से लड्डू बना के उसको भगवान को भोग धराया जाता है। लेकिन सच मानो मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए मैं बहुत ही थोड़ा सा प्रसाद धराऊंगी जिससे बस थोड़ा थोड़ा प्रसाद लेके इसे पूरा कर सकें हम लोग। सो यहाँ पे मैंने इसमें घी डाल दिया है आटे में और गुड़ डाला था, ये क्लिप यहाँ पे मिस हो गई। सो बस गुड़ डाल के और आटा डाल के सो अच्छे से गोली बना दिया है लड्डू की तरह। सो आप देख सकते हो बहुत ही छोटी सी एक मैंने बनाई है बस प्रसाद के जितनी ही, क्योंकि फिर वेस्ट करना इतना वो नहीं होता ना, प्रसाद तो प्रसाद ही होता है, अगर सब खा लेते हैं तो ठीक है। सो और यहाँ पे फिर क्या बोलते हैं, मैंने सब किचन सबसे पहले साफ़ किया, क्योंकि जो हमारे यहाँ इस तरह का होता है कि नाक को जो है ना वो ड्रॉ किया जाता है, वॉल पे किया जाता है। सो यहाँ तो इस तरह का होता नहीं, क्योंकि वॉल फिर सारा वो कलर वगैरह हो जाए। लेकिन इंडिया में होता है कि जहाँ पे पानी का मटका रखा हो ना वहाँ पे करती थी मेरी मम्मी, करती थी, मैं देखा करती थी उस तरह उस टाइम। सो मैंने बस काउंटर टॉप पे ही यहाँ पे नाक ड्रॉ किया है, अपने हिसाब से किया है। सो प्लीज़ प्लीज़ कोई कमेंट मत करना कि इस तरह से ड्राइंग होती है क्या, मुझे इतना नहीं आता, जो आता है बस मैं एक रिचुअल को फॉलो कर रही हूँ यहाँ पे। सो बस यहाँ पे ड्रॉ करके सिंपल पूजा कर ली है मैंने, जो प्रसाद बनाया था वो चढ़ा दिया है यहाँ पे। तो बस यहाँ पे पूजा हो गई है। एक्चुअली कई साल तो मैं भूल भी जाती हूँ ना इस तरह की पूजा करना, और कई बार याद भी आ जाता है। सो इतना सच बताऊँ मैं एवरी ईयर नहीं फॉलो कर पाती हूँ। अब हालांकि जब जॉब वॉब थी तो डेफिनेटली नहीं कर पाती थी ये सारी चीज़ें। और यस, किसी ने लास्ट में मुझे कमेंट किया था लास्ट वीडियो पे कि आपकी वीडियो बहुत, उन्होंने एक्चुअली सच कहा था कि उसको बैठ के पानी पीना चाहिए, एक सजेशन दे रही हूँ आपको। So thank you so much अपना अपना सजेशन मेरे साथ आपने शेयर किया। हाँ, मैंने भी कई सालों से ये मैं सोचती थी कि मैं बैठ के पानी पीऊँ, क्योंकि मैंने भी देखा था और मैं कोई भी चीज़ देखती हूँ ना, किसी का सुनती हूँ तो मैं पहले सर्च करती हूँ उसको कि कहाँ तक का सच है, क्या है, इस तरह की बस एक आदत सी पड़ गई है ना। सो अब तो गूगल वगैरह है तो काफ़ी इजी हो गया है। सो सर्च भी किया था, यस काफ़ी बेनिफिट्स हैं बैठ के पानी पीने से, क्योंकि कहते हैं कि खड़े खड़े पानी पीने से ना सीधा स्टमक में उतर जाता है और बैठ के पीने से अच्छे से डाइजेशन हो जाती है। लेकिन बस एक रूटीन सी कहते हैं ना, इंसान की रूटीन जो बन जाती है ना, उससे बाहर निकलना बहुत बस हार्ड होता है। लेकिन डेफिनेटली मैं आपसे फॉलो करूँगी। थैंक यू सो मच आपके सजेशन के लिए। हाँ, कई बार हो सकता है कि मैं भूल जाऊँ बीच बीच में, जैसे हैबिट लाने में देर लगती है।
सो यहाँ पे आज मैं बना रही हूँ paneer tikka. सो दही ले लिया है मैंने, उसके अंदर हल्दी, नमक, धनिया जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, ब्लैक पेपर, ये सब डाल दिया है इसके अंदर। और इसे मैं अच्छे से अब मिक्स कर लूँगी। और वो बेसन मैंने थोड़ा सा भून लिया था माइक्रोवेव में ही, आपने आगे देखा होगा। यहाँ पे अराउंड दो तीन चम्मच जितना ही मैंने भुना था, लेकिन इसमें मैं दो चम्मच ही अभी डालूँगी। देखती हूँ आगे अगर लगेगा तो ज़्यादा डालूँगी, अदरवाइज़ फिर इतना आ, मुझे लग रहा है कि काफ़ी है। सो बस इसे अच्छे से मिक्स करके सब कुछ मैरिनेट कर, और इसमें अभी मैं दो चम्मच ऑयल भी डाल दूँगी। सो वो डाल के सब कुछ अच्छे से मिक्स करके, पनीर तो मैंने सुबह से निकाल दिया था जैसे मैंने कहा। सो वो भी रूम टेम्परेचर अच्छे से हो गया क्योंकि फ्रिज में था ना। सो पनीर डाल दूँगी और वेजी यहाँ पे मैंने काट के रखे हैं, bell pepper and onion. So वो इसमें सारा कुछ डाल के मिक्स करके मैं इसे फ्रिज में अराउंड डेढ़ घंटे जितना मैं इसे रख दूँगी फ्रिज के अंदर। सो इतना सा बेसन बच गया है, उसे मैं किसी और में यूज़ कर लूँगी यहाँ पे। और मैं आज दूसरी रेसिपी बना रही हूँ Hakka noodles. ये बहुत ही और कॉम्बिनेशन है, I know, एक चाइनीज़ हो गया और ये पंजाबी वेराइटी हो गई। सो चाइनीज़ एंड पंजाबी आज मिक्स हो रहा है। कभी कभी होता है ना कि भाई एक्चुअली Hakka noodles बनाना था, फिर मौसमी भी आज श्रावण मास कर रही है, मीन्स आज नहीं कर ही रही है पूरा होल मंथ। सो उसको भी protein में कुछ चाहिए था, सो सोचा इसी यही बना लेती हूँ, सो अच्छे से वो खा भी ले ठीक से। सो इसलिए ये बनाया। हालांकि हस्बैंड को पनीर की चीज़ ज़्यादा पसंद नहीं है, मुझे भी नहीं है। मैं कच्चा पनीर मुझे बहुत पसंद है, लेकिन ये सारी चीज़ें बहुत ही कम मुझे पसंद है। लेकिन फिर बनाते हैं तो एक दो खा खा ही लेते हैं, मन हो ही जाता है, लेकिन इतना दिल से नहीं। चलिए यहाँ पे मैं आ, सॉस की तैयारी कर लेती हूँ। इससे पहले भी Hakka noodles की रेसिपी शेयर की है। यहाँ पे लाइट सोया सॉस मैं यूज़ कर रही हूँ। इससे पहले भी I think तीन चार वीडियो में मैंने बताया है, लेकिन किसी का कमेंट आया था, शायद वो नए हैं, कि हम चाइनीज़ फूड ये सोया सॉस वाली खा सकते हैं क्या। सो देखो देखो एवरीडे तो हम नहीं खा सकते ये वाली चीज़ें, क्यों अच्छी बॉडी हो फिर भी ये चीज़ें हमें कहीं ना कहीं सूट नहीं करती है, बॉडी के लिए अच्छी नहीं होती है। लेकिन कभी कभार हम खा रहे हैं तो ये लाइट सोया सॉस यूज़ कीजिए, इसमें काफ़ी सॉल्ट कंटेंट कम होता है। सो मैं इतना तो नहीं कहूँगी कि टोटली हेल्दी है, लेकिन बेटर देन कि हम जो रेगुलर वाला ले रहे हैं। सो यहाँ पे बस मैंने सारा कुछ वेजी अच्छे से काट लिया था वहाँ पे, और गार्लिक एंड जिंजर यहाँ डाल दूँगी ऑयल के अंदर और इसे अराउंड थर्टी सेकंड्स के लिए सौटे करूँगी। जलाना नहीं है, बिल्कुल ही थोड़ा सा कलर चेंज हो उतना ही मैं यहाँ सौटे करूँगी। और उसके बाद मैं यहाँ पर सबसे पहले बेल पेपर एंड कैरेट डाल दूँगी क्योंकि वो थोड़े से हार्ड होते हैं पकने में और अनियन बहुत जल्दी पक जाती है। सो आप चाहो तो सब कुछ एक साथ डाल सकते हो, लेकिन मैं इस तरह से करती हूँ। सो अच्छे से थोड़े से सॉफ्ट हो जाए ये सारे वेजी, उसके बाद मैं अनियन डालती हूँ इसमें। और हाँ, आज ये ड्रेस मैंने पहना है, ये आ, मुझे रेनू मासी ने दिया है। मासी आप देख रहे होंगे इस वीडियो को, सो आपका ये गिफ्ट दिया हुआ ही ड्रेस मैंने आज पहना है। So thank you so much. ये ड्रेस मुझे काफ़ी पसंद है एक्चुअली। मैंने आई थिंक तीन या चार बार ये तो ऑलरेडी पहन लिया है। इसका कलर कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी पसंद है। सो बस आज फेस्टिव सीज़न था तो सोचा चलो ड्रेस ही पहन लेती हूँ। सो यहाँ पे मैंने Hakka noodles का बनाने के लिए जो सौटे किए थे वेजी, उसमें अनियन वगैरह डाल दिए हैं। ग्रीन चिली थोड़ा सा डाल दूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि फिर वो हॉट सॉस भी लिया है ना सॉस के अंदर, सो वो ऑलरेडी तीखा होता है। सो यहाँ पे अच्छे से ये मेरा मैरिनेट हो गया है paneer tikka का जो हमने मैरिनेट किया था, इसको मैं अच्छे एक बार और मिक्स कर लूँगी और इसके स्क्यूअर्ट के अंदर मैं इसे आ, सारा कुछ एक एक करके एक स्टिक कर दूँगी। पनीर हो गया और जो भी वेजी है मैंने अनियन एंड बेल पेपर्स डाले हैं वो भी इसके अंदर डाल के मैं अवन में इसे कुक करने रख दूँगी। सो आ, ये बहुत ही फ्रिक्वेंटली ऐसे बनते नहीं है ये, ये चीज़ें, कभी कभार ही बनती है, सो खा लेना चाहिए, कोई बात नहीं है। सो यहाँ पर ये रेडी है। मैंने अवन भी प्री हीट कर दिया है 450 डिग्री पर और एक एक तरफ मेरे नूडल्स बॉईल हो रहे हैं, वेजी सौटे हो रहा है। सो यहाँ पे जो मैं सॉस बना के रखा था जिसके अंदर मैंने डाला है हॉट सॉस और सोया सॉस एंड केचप नहीं लिया है मैंने और ना ही कोई मैं विनेगर डालूँगी, जिससे अगर वो मैं डालती हूँ तो फिर शुगर भी डालना पड़ेगा। सो इसलिए मैं ये अवॉइड कर रही हूँ, इस बार नहीं डाल रही हूँ। सो अच्छे से मैं सारा कुछ डाल के मिक्स कर लिया है और यहाँ पे नूडल्स हो गए थे वो भी मैंने डाल दिए हैं इसके अंदर, अच्छे से ये भी मिक्स कर लेंगे। और दूसरी तरफ यहाँ पे अवन भी मेरा प्री हीट हो गया है, उसके अंदर मैं paneer tikka को लगा दूँगी। अराउंड टेन टू ट्वेल्व मिनट के लिए इसे कुक होने देंगे। तो ये देखिए अच्छे से कुक हो रहा है, बस ये ऑलमोस्ट डन है।
सो बस हमारा paneer tikka रेडी है। इसे हम ग्रीन चटनी के साथ सर्व करेंगे और यहाँ पे hakkanoodles भी रेडी है। सो, मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो as usual like comment and नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में। Until then take care and bye bye.